बुलन शायर मापंचायत करने के लिए पहुँचे भारते किसान यूनियन के राष्ट प्रवक्तर राकेश टिकेट ने पंजाब में हो रहे हैं परदर्शन को और पराली जलाने को लेकर कहा कि पराली ये ट्रक्नलोजी भारत सरकार को बतानी चाहिए कि बगर पराली के धान क पराली कनिस्तारं सरकार की जिम्यदारी है सरकार बात नहीं सुनती तो सड़क पर आना ही एक रास्ता बचता है वहां से आवाज सरकार तक जल्द चली जाती है एक बड़ी साजिश है वहां की सरकार के पीछे भारत सरकार भी है जो ये भी चाहती है कि आंदोलन यहां सबसे जादा हो पंजाब एखात की खरीद भी नहीं हो रही है ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है हों प्रकाश राजबर्ट के सवाल को लेकर बोले उत्य प्रदेश में जैसे गन्ना समिती का चुनाओ हुआ ऐसे ही सरकार बन जाएगी आने वाले समय में चुनाओ बचेगा ही नही जैसे कोरिया में परचा भरा जाता है और चुनाओ हो जाता है भारत में भी ऐसा ही होगा बुलंशेर से प्रदीर पंडित के खासपोर्ट मुद्दे जो किसान के इश्यू है वो बिजली के इश्यू है गन्ना भुगतान के हैं MSP गारेंटी कानून को एक बड़ा सवाल देश में है यह सारे इश्यू है हमारे इन इश्यू के लिए आप यहां पा रहे पंजाब और हजाड़ा में भी यह कहा गया है कि वहां पर प्रोटेस्ट चलना है रोड जाम कर दिये गए हैं यह कहा जा रहा है कि पराली को ले करके और खासकर यह खात नहीं प्रोटेस्ट पैदा होगा अब भी इसका पर्मिट दो प्रोटेस्ट रहा है कि पुराली का निस्तारं सरकार की जुम्मधार ही कैसे करना वो सरकार बतावे सब्सक्राइब करेगा सरकों पर उत्रेगा जिस तरीके से जैसे पंजाम में चल रहा है सब्सक्राइब जाम कर दिये गए इसको ले करें देखो जहां दिक्कत होगी लोग आएंगे सरकार बात नहीं सुनती तो सड़क का एक रास्ता बचता है मसा आवाज सरकार तक जल्दी जाती है और एक बड़ी साजिस महां की सरकार के पीछे तो बारत सरकार भी है कि je am 2 निया सबसे ज़्यादा हो सरकार यह सर chrom यहां की बदलाम हो क्यक्otzा क्योंकि खरीद का महां पर दान की खरीद भी नहीं हो रही वह बड़ा सवाल है कले उत्तर प्रदेश के मंत्री आई थे पंचायती राज मंत्री उन्होंने कहा है कि दोजार 27 में चुना भी नहीं होगा यही सरकार बनेगी अब जब इतने भाविश्यकारी करता है बन जाएगी जैसे यहां गन्ना समीति में हो यह ऐसे हो जाएगी आणे-गोले टाइम पर तो चुनाव बचेगा ही नहीं है नाम का बचेगा जैसे को कोरिया में है पर्चा तो बाविश्यावानी कर रहे हैं उनकी जो प्लान है वो बता रहे हैं उप्चेन आपको लेकर के सब क्या कहेंगे यह तो ठीक ही रहेगा उसको नहीं दिक्कत नहीं करने के